PHYSICS wallah आ रहे हैं 9 बजे, मैं भी आऊंगा 9 बजे, स्टार्ट करते हैं। तो उस व्यक्ति मेरा दोस्त ही था, उसने कॉल करके बोला कि अमन यार एक वीडियो बनाते हैं, सब एक साथ पंच मारेंगे, डेफिनेटली आवाज पहुंचेगी। मैंने कहा ठीक है, पर यार बहुत कंट्रोवर्शियल वीडियो है, कंट्रोवर्शियल है, आधे बच्चे देना चाहते हैं आधे नहीं देना चाहते। उसने कहा यार बना, उन्होंने कहा यार पोस्टपोन करते हैं, कुछ बच्चे हैं जिनको जरूरत है। मैंने कहा ठीक है, PHYSICS wallah आ रहे हैं 9 बजे, मैं भी आऊंगा 9 बजे, स्टार्ट करते हैं। उन्होंने अपना थंबनेल लगाया था, मैं 9 बजे सीधा डायरेक्ट आया था। आने से पहले परिस्थिति ये थी जनाब कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ लॉ निकाल रखा था, कुछ ऑर्डर रेगुलेशंस, क्या बोलूं मैं, मेरे जवान में भी चीजें नहीं आ रही अभी। उन्होंने बताया था कि यार एग्जाम को पोस्टपोन नहीं करेंगे, पर सरकार ने एज सच कुछ नहीं अपनी तरफ से बोला। ये कोचिंग माफियाज के साथ जुड़ा हुआ है, तो जनाब ये चैनल रहे मेरे 5, अमन इसके बाद वीडियो नहीं डालेगा। किसी और में दम है इतना सामने खड़ा होके, बाकियों ने तो शायद 5 साल लगाए भी नहीं होंगे। मैं तब से educational कंटेंट बना रहा हूं जब ये ये डोमेन भी नहीं था। पर क्या होता है, लोगों को थंबनेल मिलता है, टॉपिक मिलता है, वो बनाते हैं। मैंने किसी पे रिएक्ट एज सच नहीं करा, बहुत कंट्रोल करके रखा। सोचा यार ये छोटी बातों पे अमन तू कब से रिएक्ट करने लग गया, तू बच्चों को बोलता है कि ऐसे 100 कुत्ते भौंकेंगे, तुम हाथी हो, आगे चलते जाना। पर जनाब मैं हाथी तो हूं, पर मुझे कहीं यूं लगा कि जो बच्चे हैं मेरे, कहीं उन्हें यूं ना लगे कि भैया छुप के बैठे हैं। वीडियो पे बाद में आते हैं। कुछ बच्चों कोचिंग माफिया, उन कोचिंग माफिया को सबसे बड़े दुश्मन अगर आज के दिन दिखते हैं तो मैं हूं, PHYSICS wallah sir हैं, 2-3 बंदे और हैं जो कि ठीक कंटेंट डाल रहे हैं, वो हैं, हम हैं उनके सबसे बड़े दुश्मन। जिस चीज के वो लाखों चार्ज करते हैं हम फ्री में देने को तैयार हैं, हम हैं उनके दुश्मन। तुम्हें लगता है वो जुड़ेंगे हमारे साथ? एक बच्चे को पता है क्या दिक्कत, मेरे को यार प्रमोशंस मिलते हैं, जब आपका यूट्यूब चैनल होता है आपको प्रमोशंस मिलते हैं, आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग वगैरह ये सब कर सकते हो। बियर बाइसेप्स को आप जानते हो, वो मेरा मॉन्क एंटरटेनमेंट, वही सब देखते हैं। अगर मैं कुछ प्रमोशन करता हूं, वो बंदा दुखी है मुझसे कि अमन करता क्यों नहीं, मेरे पे ब्रांड डील एक्यूमुलेट हो रखी है, तो जुड़ा हुआ है मेरे से, करता क्यों नहीं। मैं उसे यही बोलता हूं बच्चे सहन नहीं कर पाते, उन्हें लगता है कि यार वो जुड़ नहीं पाते, क्योंकि इसके ऊपर यार ऐड होते हैं बीच में, कहीं कहीं पे आते हैं। देखा आपने, पहले एक बार PHYSICS wallah sir को भी यूं लोग बोलते थे कि आप बीच में इतने सारे ऐड क्यों बोलते हो, तो एक बार उन्हें आके बोलना पड़ा था कि जनाब मैं फ्री पढ़ाता हूं तो ये ऐड तुम्हें कॉस्ट नहीं करते, तो तुम्हें दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैं और कुछ नहीं कर रहा, मैं अब यही कर रहा हूं। एक बार विवेक बिंद्रा सर ने आके भी यार ये चीज उन्हें बोलनी पड़ी थी, और आज शायद मुझे भी बोलनी पड़ेगी। इश्यू किस चीज से है, आगे ऐड दिखा इस चीज से, कितनी छोटी सोच है ये, मतलब कोई पढ़ा दे हमें, पर जनाब वो कैसे, कहां से यार फाइनेंसेस किधर से आते हैं? आपको क्या लगता है वो जो बंदे जो फैकल्टीज पैसे ले रहे हैं किधर से आएंगे वो? ये उनको कवर अप नहीं कर पाते, पर फिर भी एक छोटा पोर्शन कवर होता है तो हमें बहुत रिलीफ मिलता है। मैं यार यहां पे बैंक खोल के नहीं बैठा, पर हमें जनाब दिक्कत होती है। क्या छोटी सोच है ये।
अप्रिशिएट करो अगर कोई लाइफ में बंदा ठीक करता है तो। और ये तो ठीक क्या, इस मैं क्या यहां पर ड्रग्स बेच रहा हूं क्या है ये? तो मैं ये सिखा रहा हूं मारकाट कैसे करनी है, पर ठीक है, इसी सोच से यार लोग डरते हैं, नहीं करते वो प्रमोट।